आज हम आपके लिए लाए हैं बेसन वाले भरवा मिर्च की रेसिपी। ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक की जगह चार रोटियाँ खा जाएँ, ये इतनी टेस्टी बनती है। ये सब्ज़ी बहुत ही कम समय में और झटपट से बनकर तैयार हो जाती है। हेलो दोस्तों, Ahuja's Recipes में आपका स्वागत है। तो चलिए बेसन वाले भरवा मिर्च बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 300 ग्राम जितने मोटे वाले मिर्च ले लिए हैं। मोटी वाली मिर्च में भी दो तरह की मिर्च आती है, एक थोड़ी सी कम तीखी होती है और एक बिल्कुल ही फीकी होती है। तो बेसन वाले भरवा मिर्च बनाने के लिए हम थोड़ी सी तीखी वाली मिर्च का यूज़ करेंगे। अब इस तरह से इसके आधे डंठल को हम कट कर लेंगे और इसे बीच से इस तरह से चीरा लगा देंगे। आप चाहें तो पूरे डंठल भी निकाल सकते हैं। अब मिर्च के अंदर के जो बीज हैं वो हम निकाल देंगे। तो इस तरह से मिर्च को हम थोड़ा सा फैलाकर फिर प्लेट में इस तरह से थोड़ा सा टैप करेंगे, जिससे इसके अंदर के जो बीज हैं वो निकल जाएँगे। तो इसी तरह से हम बाकी सारे मिर्च को कट करके इसके अंदर के बीज निकाल लेंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। सारे मिर्च को कट करके मैंने उसके बीज निकाल लिए हैं। यहाँ मैंने डेढ़ कप जितना बेसन लिया है। माप में ये बेसन लगभग 125 ग्राम जितना है। बेसन को हमें एकदम स्लो फ्लेम पर सेक लेना है। जब तक बेसन में से अच्छी खुशबू ना आने लगे और इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए, तब तक हम इसे सेकेंगे। बेसन को सेकने में हमें लगभग सात से आठ मिनट का समय लग जाता है। तो बेसन अब सिक चुका है, इसमें से अच्छी खुशबू आने लगी है और इसका कलर भी थोड़ा सा हल्का गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है। इसे हम बिल्कुल ठंडा होने देंगे। बेसन अब ठंडा हो चुका है, इसमें हम डेढ़ बड़े चम्मच जितना धनिया जीरा पाउडर डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हींग, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और दो बड़े चम्मच हम इसमें तेल डालेंगे। अब इन सभी चीज़ों को हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब बेसन में मैंने सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब बेसन में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, तो करीब दो से तीन बड़े चम्मच जितना मैंने इसमें पानी डाला है। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बेसन के स्टफिंग में हम थोड़ा सा पानी डालकर फिर अगर हरी मिर्च में भरेंगे तो स्टफिंग हमारा बाहर नहीं निकलेगा। तो देखिए इस तरह से मुट्ठी बनने लगे, इतना ही हमें इसमें पानी डालना है। अब बेसन को हम मिर्च में भरकर तैयार कर लेंगे।
तो इस तरह से मिर्च को हम दोनों उंगलियों से थोड़ा सा फैला देंगे और मिर्च में सभी तरफ़ से बेसन अच्छी तरह से भर जाए, इस तरह हमें इसे भरना है। एकदम हल्के हाथों से दबाते हुए हम इसे भरेंगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा दबाकर नहीं भरना है। मिर्ची में हमें बेसन पूरा ऊपर तक फुल नहीं भरना है, थोड़ा सा हल्का खाली रहे, इस तरह से हम इसे भरेंगे। तो देखिए, मैंने इस तरह से इसे भरकर तैयार कर लिया है। तो इसी तरह से हम बाकी मिर्च में भी बेसन भरकर तैयार कर लेते हैं। सारी मिर्चियों में मैंने बेसन भरकर तैयार कर लिया है। अब इसे हम पकाएँगे। ये सब्ज़ी बनाने के लिए आप हो सके तो सीधे तले वाला बर्तन ले, क्योंकि उसमें मिर्चियाँ बहुत ही अच्छी तरह से सिक कर तैयार होती हैं। तो पैन में हम इस तरह से थोड़ा सा तेल डाल लेंगे। करीब दो टेबलस्पून जितना मैंने इसमें तेल डाला है। तेल डालने के बाद हम इसे पूरे पैन में अच्छी तरह से फैला देंगे और उसके बाद हरी मिर्च को इस तरह से पैन के अंदर रखेंगे। सारी मिर्च को मैंने पैन में रख लिया है। अब इसे हम गैस पर रखेंगे। तो गैस का फ्लेम हम स्लो टू मीडियम करेंगे और मिर्च के ऊपर से दो तीन बड़े चम्मच जितना पानी हम इस तरह से छिड़क देंगे। ऐसा करने से बेसन का जो स्टफिंग है वो मिर्ची में से बाहर नहीं आता और मिर्च भी बहुत ही अच्छी तरह से पक जाते हैं। अब इसे ढककर हम करीब तीन से चार मिनट के लिए रहने देंगे। करीब तीन से चार मिनट हो गए हैं। अब मिर्च को हम पलट लेंगे। पलटते समय हम गैस का फ्लेम थोड़ा सा स्लो कर देंगे। आप देख सकते हैं सारी मिर्च को मैंने पलट लिया है। अब इसे वापस से ढककर हम पकने देंगे। गैस का फ्लेम हम स्लो टू मीडियम कर देंगे। करीब दो से तीन मिनट के बाद हम मिर्च को वापस से थोड़ा सा चेक करके उलट पलट लेंगे। पहले हमने तेल थोड़ा सा कम डाला था, तो मैं इसमें दो बड़े चम्मच जितना तेल और डाल रही हूँ। एक बात का हमें बहुत ध्यान रखना है कि मिर्च नीचे से जलने ना पाए, इसीलिए हम मिर्च को थोड़ी थोड़ी देर में उलटते पलटते रहेंगे, जिससे ये सभी तरफ़ से बहुत ही बढ़िया तरीके से पक जाएँगे। मिर्च अब एक तरफ़ से गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके हैं, इसे हम पलटकर दूसरी तरफ़ भी इसी तरह से गोल्डन ब्राउन कलर के होने देंगे। करीब 10 से 12 मिनट के बाद अब हमारे मिर्च बनकर तैयार है। एक मिर्च हम निकाल कर चेक भी कर लेते हैं कि ये अच्छी तरह से पक गया है या नहीं। तो देखिए, ये बहुत ही बढ़िया तरीके से पका है और अच्छे से सिक भी गया है। गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे।
बेसन वाले ये bharwa mirch बनाना बहुत ही आसान है। ये बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाते हैं। तो लीजिए, स्वादिष्ट bharwa mirch बनकर तैयार है। आप एक की जगह चार रोटियां खा जाएं, ये इतने स्वादिष्ट बनकर तैयार हुए हैं। ये bharwa mirch आप यात्रा के दौरान भी बनाकर ले जा सकते हैं। ये जल्दी ख़राब भी नहीं होते। इस bharwa mirch की सब्जी के आगे सारी सब्जियों का स्वाद फीका पड़ जाएगा। ये इतनी टेस्टी बनकर तैयार हुई है। आप इसे रोटी, पराठा, चपाती किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो आप भी मेरी इस रेसिपी को ज़रूर एक बार ट्राई करें। सभी इसे खाकर बहुत ही खुश हो जाएंगे। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सिलेक्ट करें, जिससे मेरे नए नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।